Maharaj जी ने अपने एक प्रवचन में कहा था कि अगर कोई जीवन में महापुरुष मिले तो उसकी आवाज, अगर वो कोई भगवत नाम ले या फिर कोई पद वाक- व्याख्या गाए तो केवल उसकी आवाज सुनने से क्या कहते हैं अंतःकरण में भगवत प्रेम पैदा हो सकता है और भगवत प्राप्ति हो सकती है केवल सुनने से। तो क्या प्रत्यक्ष होने चाहिए या फिर रिकॉर्डिंग से भी काम चल सकता है हमारा?
देखिए, प्रत्यक्ष और रिकॉर्डिंग से मतलब नहीं है। वैसे तो प्रत्यक्ष का तो महत्व है ही, क्योंकि वाइब्रेशंस भी मिलते हैं ना। प्रत्यक्ष अगर आवाज सुनो, और वो भी आवाज तो कितने सुन रहे हैं, प्रत्यक्ष भी बहुत लोगों ने, हजारों लोगों ने महाजी की आवाज सुनी, किसी को भगवत प्राप्ति तो नहीं हुई।
हाँ।
कारण क्या है कि सुनना माने होता है कि तुम कितना डीपली सुन रहे हो। जैसे मानो तुम्हारे फादर तुमसे कुछ काम करने के लिए कह रहे, इंपॉर्टेंट काम, तुमसे कहते हैं ये करना, फिर ये करना, वहां जाके ये कराना, तो तुम वो पूछते हैं तुमने सुन लिया ना?
हाँ।
अरे तो तुम कहोगे अरे मैं कान है, बहरा थोड़ी हूं मैं। लेकिन जो दोबारा वो पूछते हैं तुमने सुना ना कि मैंने क्या कहा, मतलब तुमने ध्यान दिया कि नहीं दिया। तो हम महाराज जी की इम्पोर्टेंस को समझते हुए कि हम किसकी आवाज सुन रहे हैं, ये भाव रखते हुए जितनी गहराई से हम उनकी आवाज को सुनेंगे उतना गहरा असर हमारे ऊपर होगा, क्योंकि आवाज में डिविनिटी है।
हाँ।
आवाज तो उनकी दिव्य, उनके शब्द हृदय से निकल रहे हैं, वो डिवाइन है वो। लेकिन हमारा हृदय तो डिवाइन नहीं है ना।
हाँ।
उसको हमारे अंदर, हमारा मन जितना शुद्ध है उतनी ज्यादा हमारे अंदर उसके ग्रहण करने की शक्ति होगी, उतना ही हम उसका रस ले पाएंगे।
अच्छा, मतलब अगर हम रिकॉर्डिंग भी सुनेंगे तो भी हमें वही लाभ मिलेगा जो पहले मिलता।
मिल सकता है। भावना, तुम्हारी भावना जितनी गहरी होगी उतना लाभ मिलेगा तुम्हें।